नमस्कार दोस्तों सभी का स्वागत हैं अंजने अकडेमी यह अपनी यूटूब चैनल पे तो आज हम आई स्कीम मेकेनिकल इंजिनिरिंग आई स्कीम सिक्स सेमिस्टर का सिलेबस देखने वाले हैं इस वीडियो में हम मेकेनिकल इंजिनिरिंग का सिलेबस देखेंगे तो जो और ब्राइंच के बच्चे है वो ये वीडियो नहीं देखे तो भी चल सकता है ठीक है क्योंकि उनका टाइम जाएगा तो जो आई स्कीम है और अभी ये लास्स सेमिस्टर में डिप्लोमा के MSPT के मारस्टर स्टेट के उनको जो सबजेक्ट है सीस सेमिस्टर में हम पहले देखेंगे तो जेना अइया सबजेक्ट आया है आप यहाप देख सकते है पहला इंजिनेरिंगट ट्रेंड्स इन आप देख सकते हैं आप इंजिनेरिंग ट्रेंड्स इन मेकनिकल इंजिनेरिंग शॉर्ट फॉर्म है एब्रेशन लिटी यम तो यह जो सब्जेक्ट है इसको अलोटेड़ थीरी हवर है इसके जो एक्जाम है इसके जो अंतमीर एक्जाम होती है वो 70 है 70 मार्क होगी है और उसके स्टार हैस का मतलब है अनलाइन एक्जाम होती थी वे उसके एक्जाम हो रहेगी और Progressive Assessment भी 30 मास मतलब उसमें दो टेस्ट और आपको Mini Project या Micro Project जो रहता है तो जो पहला सब्जेक्ट है वो उसकी Online एक्जामदे से आपकी Material Science की भी हुई थी उसी तरीके से ठीक है Total Mark 100 यह Compulsory सब्जेक्ट Second है Industrial Hydraulics and Numatics यह जो सब्जेक्ट है यह पिछले आजी स्किम में भी था Industrial Fluid Power नाम बदला है बागी कुछ बदला नहीं है End semester examination 70 marks Then Progressive Assessment 30 marks Total 100 हो गए उसके बाद में Practical है 25 marks का और आपकी जो फाइल है और सरी आपका जो Progressive Assessment है उसको भी 25 Total 150 mark का यह सब्जेक्ट है 70 then 30 Then Practical में 25 25 3rd subject है Automobile Engineering तो Automobile Engineering सेम पैटन है 70 30 Then 25 25 तो देड़ सो मार का यह भी subject है 4th one is Industrial Engineering and Quality Control तो जो आपका 2nd year में जो आपका हुआ था Metrology and Quality Control तो वहाँ पे सिप Metrology था यहाँ पे Quality Control आएगा उसमें Industrial Engineering भी एड़ किया जाएगा तो यह जी subject देड़ सो मार के लिए होगा 70 70 end semester examination रहेगी मतलब पूरा theory paper 30 mark का Progressive Assessment जिसमें 2 test और आपका Micro Project और उसके बाद में जो आपका Practical 25 add add का मतलब होता है यहाँ पे हम नीचे देखेंगे add का मतलब क्या होता है add मतलब internal assessment है और hash मतलब external assessment तो जो आपका Automobile Engineering था उसको external assessment है और जो आपका Quality Control है उसको internal assessment है लेकिन तिनों subject देड़ सो मार के लिए है दिन आगे बढ़ते हैं इलेक्टिव आपको चूज करना है तो पहला इलेक्टिव है Computer Integrated Manufacturing जिसमें कि आपको जो आपको पिछले semester में जो manufacturing process related था जैसे कि numerical control या CNC इसके बारे में ज़्यादा process इसमें आपको मिलेगी उसके related देन second is Refrigeration and Air Conditioning जो आपने power पड़ा उसका जो last chapter है तो वही chapter यहाँ पर elaborate करके पूरा unit बन गया है तो उसको बोलते है Refrigeration and Air Conditioning RAC and third one is renewable energy technology यह भी बहुत easy है और आपको जो daily routine के जो आपके problem है उसको solve करने के लिए भी use होता है जैसे कि electricity का bill के से आता है कैसे tariff होता है electricity का bill के से count करते है energy कहा यूज होती है और efficiency के से बढ़ा सकते है तो यह सारे मतलब energy का audit जो कैसे करते है उसका भी और यह type of energy renewable energy यह इसमें दिया गया है तो यह तीनों में से आपको एक elective choose करना है सबको mark same ही रहेगी 150 और जो six और seven फिर compulsory है entrepreneurship development तो इसमें कुछ नहीं है आपको सिर्फ file है तो 50 marks के लिए यह आपे देख सकते हैं 50 at आड का मतलब मैंने पहले ही बता दिया आड का मतलब होता है internal assessment रहता है और आगे जो है उसमें minimum 20 और practical 50 marks के लिए तो ऐसा 100 marks का यह रहेगा तो यह subject नहीं है यह आपका exam से पहले ही हो जाएगा यह दोनों मतलब जैसे कि आपका 50 marks का आपको इसमें पढ़ा जाएगा कि कैसे मतलब आपके guest lecture होंगे कैसे entrepreneur बने इसके उपर and then last in cash on project execution and report writing तो आपका जो project है 100 marks के लिए है यह तरीके से आपका यह पूरा syllabus है mechanical engineering वालों के लिए ठीक है आपको यह semester के लिए बहुत बहुत शुप कामना है दन्यवाद आपको आपको